test labors second year क्या है total number of papers regarding external and internal marks क्या है practicum? क्या है intensive? क्या है intensive duration? क्या है intensive regarding marks? क्या है comprehension by wang? क्या है final practice of teaching? क्या है marks distribution and what's about grand total? वेल अगर आपके मन में भी इन सारे पॉइंट्स के रिगार्डिंग कोई भी डाउट्स या कन्फ्यूजन है तो इस वीडियो को देखने के बाद सब क्लियर हो जाएगा तो चलिए वीडियो पूरा देखिए आज का कंटेंट स्टार्ट करते हैं तो डियर स्टूडेंट्स के जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि सेकिंड्ट यइर का कोर्स इस्ट्रक्चर वे ने ऊपन किया हुआ है इसमें कुछ कोलोंद्ट्व हैं में आपका की कुछ यहिर की बात करें यह क्या सच्ट धैक्ट में आपकोaktay प्रस्पैक्टीबिस हैं तो डैट्स में जो हमारे यहां पर यह दोनों जो माक्स की कटेगरी है यह आपका एक्सटर्नल है और यह आपका इंटर्नल है ओके तो चलिए वन वाइवन वहम बात करते हैं तो फर्स्ट वन है आपके आपकी जानकारी के लिए बता दू कि बीएट सेकेंड डियर में आपके टोटल सीक्स पेपर्स होते हैं घीक है जिसमें से चार आपके शिक्सर्ट वेपर होतें जिनका आप simply एक्जाम मस्ट होना है और दो आपके पोटल बेस्ट पेइपर्स होते जिनमें आपके प्रोजेक्ट बगेला तयार होगे जिसकी डिटेल में आगे बताउंगे तो चलिए हम兩個 sin प पेपर फर्स्ट है आपका कमपल्सरी पेपर क्या नाम है उसका तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं फर्स्ट पेपर नेम इस डेपलमेंट आफ एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया एंड इट्स चैलेंजेज जैट्स मिन भारत में सिक्षा पदिती का विकास और चुनोत तो इसका भी एक्सटरनल आपका 80 है और इंटरनल 20 है अब आजये थर्ड कमपल्सरी पेपर एजुकेशनल लीडर्सीप एंड मेनेजमेंट सेख्षिक नेतिर्थ एबं प्रबंद तो इसमें भी सेम वही चीज है जो मैंने भी बताया 80-20 का रेश्यों है नेक्स्ट वेन कि पेपर नमर फॉर्थ एजुकेशनल गाइडन्स एंड काउंसलिंग यहां में एक चीज आपको यह बताना चाहूंगी कि देखिए बाई लुकिंग तो पेपर सभी ठीक है दूसरी बात है आपकी पढ़ने की क्वेरिसिटी पे निर्भर करता है और आपकी एक्टिवनेस प पेपर है आपका पेपर फॉर्थ मोस्ट इसकोरिंग पेपर है कि अगर आपने इसमें थोड़ा सभी कंसर्ण से काम लिया थोड़ा भी आपने इसमें क्या कहते हैं अपना कॉंसेट्रेशन दिखाया तो इसमें आप बहुत अच्छे मांक्स गेन कर सकते और दैन आप्टर उसके बाद आप करिए उस सेकंड पेपर को हम ले सकते हैं बाकी तो सभी पेपर स्कोरिंग हैं जिसमें जितना आप कंसर्ण करेंगे उतना ज्यादा मार्क्स की प्राप्ति कर सकते हैं तो चलिए यह जो है वो डिसकस हो चुका है आप कर्टेगरी के अंतरगत पहला आपका क्या था आपका प्रैस्पेक्टिस्ज के बारे में था जो आपके अपी पेपर उनकी भात हुए थी मेना जैसा कि आपको बताया था नेक्स्टम बात करें पॉइंट b की प्रैक्टिकम वर्कUNG की तो मैंने आपको जैसे पहले भी बताया था कि डोटर नमबर आपके जो हैं है वो six हैं तो इसमें first to fourth हम discuss कर चुके हैं आप हम बात करेंगे पेपर फिप्ट एंड शिक्स की तो पेपर फिप्ट है आपका जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कि इसूस रिलेटेड विद इन्वाइरमेंट परियावरणिये आध्यान के मुद्दे या परियावरणिये मुद्दे ठीक हैं और दूसरा है आपका issues in education, gender, social, inclusion, peace, value, etc. तो यह है आपके सेक्षिक मुद्दे या सिक्षा के मुद्दे जिसमें आपका gender regarding समाजिक अलगाब और क्या कहते हैं शांति वा मुल्य अबदेश के बारे में बताया गया है ठीक है तो मैंने जैसा कि आपको ब प्रदान किये जाएंगे जैसा कि आपका आपका फर्स्ट यह में था जो आपके ग्रेडिंग पेपर से आपको याद है ना आपका क्या था लैंग्विज प्रफिसेंसी था और लैंग्विज प्रफिसेंसी हो गया आपका computer हो गया आपका ICT हो गया तो उनमें भी आपको marks we crown uzas me exam होता है था लेकिन उसमें उसे आ आपको ग्रेड मिलते हैं तो लाइक देट इसमें भी आपको और इसमें आपका एक्वं्य जांव हैं और आपको project बनाके submit करना होता और उसी के रिगार्डिंग जो आपको great जो है प्रदान किए जाएंगे तो grading सिस्टम आप देख लिजिए जैसे इसमें क्रिटेरिया बना रखा है कि कैसे क्या है एपर आपका excellent रहेगा बीपर very good रहेगा सीपर good रहेगा deeper satisfactory रहेगा इस लेबल तक तो कोई पहुंचे गाई नहीं आप लोग A और B को ही cover करेंगे तो चलिए इस वीडियो के बस इतना ही वीडियो लेंदी ना हो जाए आपको irritating ना लगें तो जो इस वीडियो का जो जो नेक्स पार्ट है इस वीडियो के नेक्स पार्ट में जो इसका remaining पार्ट है remaining जो भी इसमें जो cd या जो other important information जो अभी cover होनी बाकी है उसको मैं उसमें फुल्फिल करने का प्रयास करूंगी ठीक है तो अमीद है आपको यह मेरी कोसिस पसंद आई होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और ऐसी इन्फोर्मेटी वीडियो के लिए चैनल को आज जरूर सब्सक्राइब करके जाए और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जैसी ही कोई वीडियो मेरे चैनल के थ्रू अप्लोड हो तो आपको सबसे पहले जानकारी प्राप्त हो तो चलिए मिलते हैं फिर ए ओ की बाइ